राधे कृष्ण। तो आज बात करते हैं हम WAG ट्वेल्व के अंदर लगे वेंटिलेशन बॉक्स के बारे में। जैसा कि हम जानते हैं, दो सेक्शन को मिला के WAG ट्वेल्व बनता है। जैसे एक रफ डायग्राम बनाते हम, और ये दो सेक्शन मैंने यहाँ पे ड्रॉ कर दिए हैं। ये सेक्शन ए है और ये सेक्शन बी है। दोनों को मिलाकर एक लोको कहा जाता है। प्रत्येक सेक्शन में दो दो ventilation block होते हैं। जैसे बीच में ये कॉरिडोर है, ये कॉरिडोर है बीच में। <clears throat> यहाँ पे हम जानते हैं एलपी बैठते हैं, यहाँ पे एएलपी बैठते हैं, और इधर एलपी और यहाँ एलपी। तो जैसे ही हम कॉरिडोर के बीच में घुसते हैं तो मशीन रूम, ये मशीन रूम नंबर एक है, ये मशीन रूम नंबर दो है। तो यहाँ पे घुसते ही <clears throat> ventilation block होता है, यहाँ पे ventilation block है और फिर यहाँ पे ventilation block है। फिर इधर भी locopilot के जस्ट पीछे यहाँ पे ventilation block है और इधर भी ventilation block है। तो कुल कितने ventilation block हो गए? Ventilation block. तो टोटल एक लोको में चार ventilation block हो गए, एक दो तीन चार। जैसा कि नाम है वेंटिलेशन, तो ये लोको के अंदर वेंटिलेशन रखता है, यानी कि ये जो भी है सब ब्लोअर है, इसके अंदर जो भी लगे रहेगा ब्लोअर रहेगा। तो ये तो हमने लोकेशन देखी और कितने ventilation block है वो देखे। अब बात करते हैं कि एक वेंटिलेशन ब्लॉक में, या यूँ कहेंगे कि प्रत्येक ventilation block में क्या-क्या लगा होता है और क्या काम करता है। तो ये तो लोकेशन देख ली हमने। अब यहाँ पे मैं एक ventilation block के बारे में बताता हूं, तो वही प्रत्येक ventilation block में रहेगा। तो ये मैंने ड्रॉ कर दिया ventilation block, यहां पे लिख देता हूं ventilation block, लोको में वेंटिलेशन का काम करता है। अब यहां पे जैसे हम कॉरिडोर में घुसते हैं तो यहां पे लगा हुआ रहेगा टीएमबी, टीएमबी, जिसका नाम आप जानते होंगे ट्रैक्शन मोटर ब्लोअर। और यहां पे लगा होगा डी ह्यूमिडिफायर। इन सब का काम हम जानेंगे भी। Dehumidifier, TMB, traction motor blower. यहां पे लगा रहेगा पंक्शन ब्लोअर, पंक्शन ब्लोअर।
जैसा कि पंक्शन ब्लोअर का मतलब है कि हमारे थ्री फ़ेज़ लोकोमोटिव में जो स्क्वेंजिंग ब्लोअर होता है, वही है। इसके काम के बारे में भी हम बात करते हैं अभी। और यहाँ पे लगा रहेगा M R B machine room blower. तो जैसा कि सबका नाम है, ऐसा सबका काम है। तो एक एक के बारे में जान लेते हैं। डीह्यूमिडिफायर, जैसा कि आपको इस नाम से थोड़ा सा मालूम पड़ रहा है, ह्यूमिडिटी। ह्यूमिडिटी का मतलब होता है मॉइस्चर, नमी। लोकोमोटिव के अंदर या इस सेक्शन में कहीं भी ह्यूमिडिटी हुई, उस ह्यूमिडिटी को ये खींच के बाहर निकाल देता है। तो ये भी एक प्रकार का ब्लोवर है। ये बैटरी के वोल्टेज से चलता है। बैटरी कब चलता है? जब एमआरबी नहीं चलता है तभी ये काम करता है। एमआरबी चालू हो गया तो फिर ये ऑटोमेटिक अपने आप बंद हो जाता है। लेकिन बैटरी का वोल्टेज घटकर कम हो जाए तो ये फिर नहीं चलेगा। 90 वोल्ट से कम हो गया बैटरी का वोल्टेज तो ये काम नहीं करता है। 90 वोल्ट से ऊपर होगा तो ये काम करेगा, मॉइस्चर को निकाल देगा। और मॉइस्चर का भी इसका सेटिंग है, ऐसा नहीं हमेशा चलता रहेगा। जब मॉइस्चर बढ़कर 80 परसेंट हो जाएगा तो ये चालू हो जाएगा और घटकर 70 परसेंट हो जाएगा, यानी ह्यूमिडिटी, तो ये फिर बंद हो जाएगा। 80 परसेंट पे स्टार्ट हो जाएगा और 70 परसेंट पे बंद हो जाएगा मॉइस्चर इतना होने पर। तो ये है ड्यू ह्यूमिडिफायर का। अब ये कैसे काम करता है? जैसे हमने देखा होगा हमारे घरों में एसी लगा हुआ है और हमको खूब पसीना हो रहा है और पसीने वाले शरीर को लेकर अगर हम एसी लगे रूम में चले जाएँ और एसी चल रहा है तो थोड़ी ही देर में हमारा पसीना सूख जाता है। इसी प्रकार डी ह्यूमिडिफायर भी काम करता है। जो भी नमी है उसको बाहर फेंक देता है, सूखा कर देता है, अंदर अच्छा कर देता है, ताकि नमी रहेगी तो फिर ये उपकरण जो है कॉन्टेक्टर रिले वगैरह स्विचेज हो गए वो खराब हो जाता है ना, तो नमी को बाहर निकाल देता है। TMB traction motor blower. तो टीएमबी टोटल एक सेक्शन में कितने लगे हुए हैं? दो लगे हुए हैं। एक टीएमबी दो टीएम को, दो टीएम को ठंडा करता है। टीएम का मतलब है traction motor, traction motor blower. एक ट्रैक्शन मोटर ब्लोअर दो टीएम को, तो इस एक सेक्शन में चार टीएम हुई, तो दो टीएम भी है तो दो दो मोटर को वो ठंडा करते हैं। TMB one TM one two को करेगा और TMB two TM three four को ठंडा करेगा। नीचे जब अंडर फ्रेम में जाएँगे तो उनके डक्ट लगे हुए हैं, एक ही डक्ट है, उसी डक्ट से दोनों टीएम को हवा जाती है और ट्रैक्शन मोटर ठंडी होती है।
ये सारी जो ऑक्सिलरीज यानी ब्लोवर हैं, ये भी सेंसर के हिसाब से दो स्पीड में चलते हैं, लो स्पीड और हाई स्पीड। जब ट्रैक्शन मोटर ज़्यादा गर्म हो जाएगी तो ये हाई स्पीड से चलेगा और उसका टेम्परेचर थोड़ा कम हो जाएगा तो फिर लो स्पीड हो जाएगा। ऐसे ये काम करते हैं। तो अब बात करते हैं पंक्शन ब्लोवर। पंक्शन ब्लोवर जैसा कि मैंने पहले बताया, हमारे लोको में जो स्क्वेंजिंग ब्लोवर होता है, scavenging blower three phase locomotive में, जिसका काम होता है धूल मिट्टी के कण को खींचकर नीचे फेंक देना, तो पंक्शन ब्लोवर का भी यही काम है। इस ventilation block के अंदर जो भी टीएमबी के द्वारा या एमआरबी के द्वारा जो भी धूल मिट्टी आई है, कण आए हैं, वैसे तो आते नहीं है, कार बॉडी फिल्टर बहुत तगड़े तगड़े लगे हुए हैं, लेकिन फिर भी एक अतिरिक्त व्यवस्था की गई है कि अगर धूल मिट्टी के कण आ भी गए तो ये खींच के नीचे जमीन में फेंक देगा। अब है एमआरबी मशीन रूम ब्लोअर, जिसके बारे में हमने पहले थ्री फेज लोकोमोटिव में पढ़ा हुआ है कि ये मशीन रूम को ठंडा करता है, यानी कि मशीन रूम में वेंटिलेशन का काम करता है। तो ये लगा हुआ है ventilation block पे, ये भी इसकी जो पाइप लगा हुआ दीवार के ऊपर है, फिल्टर के साथ में खींचेगा और मशीन रूम के अंदर हवा फेंकेगा, जिससे मशीन रूम ठंडा रहेगा, उसमें वेंटिलेशन बना रहेगा। तो ventilation block के ऊपर ये चारों ऑक्सिलरी जो लगी हुई है, डिह्यूमिडिफायर, टीएमबी, पंक्शन ब्लोअर और एमआरबी, इसके बारे में हमने जानकारी प्राप्त की। तो टोटल ventilation block फिर से बता देता हूं, एक सेक्शन में दो है और पूरे लोकोमोटिव में चार वेंटिलेशन बॉक्स लगे हुए हैं। धन्यवाद।